नमस्कार आप सभी का Knowledge Point में बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरों का समेत, SSE जैसे अने प्रतियोगी परिक्षाव में कामाएंगे ये सवाल इतिहास, बिहार श्पेशल, विज्ञान, करेंट अफेर्स और भुगोल से रहेंगे तो आईए देखते हैं आप कितने सवालों का जवाब सही सही देखाते हैं सवाल नमबर एक, सर्यू नदी को बिहार में किस नाम से जाना जाता है सवाल नमबर दो, मिर कासिम का किला बिहार के किस जिले में है और इसका सही जवाब है सवाल नमबर तीन, बिहार के किस प्रमंडल में सबसे कम जिला है A. सारन, B. मगध, C. भागलपूर, D. कोसी और इसका सही जवाब है C. भागलपूर सवाल नमर चार, मनुष्ण ने सबसे पहले किस अनाच का प्रयोग किया था? A. गेहू, B. चावल, C. जौ, D. बाजरा और इसका सही जवाब है C. जौ सवाल नमर पाँच, पहले भारते सामराज के सापनाग के साशक ने की थी? A. चंदरगुप्त मौर्य, B. अशोग, C. कनिश्क, D. समुद्रगुप्त और इसका सही जवाब है A. चंदरगुप्त मौर्य सवाल नमर छे, लंदन में इंडिया हाउस के संस्था पक कौन थे? A. रासबिहारी बोस, B. रामचंद्र, C. श्यामजी क्रिश्नवर्मा, D. लाला हरदयाल और इसका सही जवाब है C. श्यामजी क्रिश्नवर्मा सवाल नमर साथ, सबसे कम वेवलेंथ वाला प्रकाश कौन है? A. लाल, B. पीला, C. नीला, D. बैंगनी और इसका सही जवाब है D. बैंगनी सवाल नमर आठ, जंग लगने पर लोहे के भार में क्या होता है? A. बढ़ता है, B. घटता है, C. वही रहता है, D. अनिश्यत और इसका सही जवाब है A. बढ़ता है सवाल नमर नौ, किस राज सरकार द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है? A. च्छतिसगड, B. ओडिशा, C. महरास्ट्र, D. मध्यप्रदेश और इसका सही जवाब है A. च्छतिसगड, सवाल नमर दस, भारत का पहला भूतापिय च्छेत्र विकास पर योजना कहा इस्थापित की जाएगी? A. श्रीनगर, B. लेह, C. गंटॉक, D. मनाली और इसका सही जवाब है B. लेह सवाल नमर ग्यारा, सोरी के सबसे बाहरी परत को क्या कहते है? A. वर्ड मंडल, B. प्रकास मंडल, C. किरीट या कोरोना, D. इस्थल मंडल और इसका सही जवाब है C. किरीट या कोरोना पिसले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज़्यादा सही जवाब दिये हैं उनके नाम है अमन डैट, रवी कुमार, सिंटु कुमार कुश्वाह, शिवानी कुमारी, सुगंद शर्मा, बिरेंदर कुमार, महता, सोनु कुमार, पूजा कुमारी, बंटी चौरसिया, असनिस कुमार, अंजन क्रेशन हमारे सेट में आप कितने सवालों के जवाब दे सके हैं? आप हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं, सबसे ज़्यादा सही जवाब देने बालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कुशिस करेंगे, तो आज के इस वीडियो में इतना है, तब तक के लिए नमस्कार